हेलो गाइस, मेरा नाम है Pushpanjali, मैं CS professional स्टूडेंट हूँ और आप सभी का मैं अपने youtube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मैं अभी बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आने वाली हूँ जो मैं अपने लाइफ में एक्सपीरियंस करने वाली हूँ, मैं शेयर करने वाली हूँ ट्रेनिंग कैसे होता है। मैंने अभी CS professional का एग्ज़ाम दिया है, उसका रिजल्ट भी आने वाला विद इन वन मंथ। मैं शेयर करूँगी रिजल्ट, मैं शेयर करूँगी जो मैंने अपने लाइफ में आ, अपने CS पीरियड में एक्सपीरियंस किया है। मैंने ऑल इंडिया रैंक 25 CS फाउंडेशन में स्कोर किया था। आ, मैंने CS Executive वन अटेम्प्ट में क्लियर किया एंड दिसंबर 21 में अपना CS professional का एग्ज़ाम दिया। सो अभी बहुत कुछ मेरे लाइफ में आना बाकी है, तो अगर आप भी वो सब एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो इस चैनल के साथ बने रहिए। मैं एलेवेंथ स्टैंडर्ड में आई तो मैं एक बहुत ही लो स्कूल से थी। आई I mean mean, मैं बहुत हाई फाई स्कूल से नहीं पढ़ी थी। तो जब मैंने एलेवेंथ में एडमिशन लिया तो उस टाइम लोग, एक बार मुझे याद है अभी भी, सर ने हम सबसे पूछा कि आपको क्लास ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद क्या करना है। Guys, at that time I was completely numb, क्योंकि मुझे नहीं पता था मुझे क्या करना है। लाइक like, uh, बहुत ने बोला मुझे सीए करना है, बहुत ने बोला मुझे CS करना है, बहुत ने बोला मुझे सीएमए करना है। और एट दैट टाइम जब सर ने मुझसे पूछा ना, तो मैंने सोचा कि सीए तो सबको ही बोल रहे हैं, तो मैं CS बोल देती हूँ क्योंकि बहुत कम लोगों ने बोला है, तो मैंने भी CS बोल दिया। लेकिन <laughs> मुझे बाद में नहीं पता था कि मैं सच में इसमें बाद में जाके मैं CS करूँगी। हाँ, मुझे याद है एक चीज़ और मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि जब हम हमारा क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड आने वाला था, उस टाइम मुझे याद है सब कोई सीपीटी के लिए रजिस्ट्रेशन करवाए थे। सीए फाउंडेशन होता है, उस पर एक जो उस अभी वो फाउंडेशन होता है, पहले वो सीपीटी होता था, तो सब कोई सीपीटी में रजिस्ट्रेशन करवा रहे थे। और मैं उस टाइम बहुत डाउन फील कर रही थी। मुझे लग रहा था कि सब कोई अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहा है, सबका फ्यूचर प्लान्ड है, मैं अकेली हूँ <laughs> जिसने अभी तक कुछ नहीं सोचा इस बारे में। तो फिर मैंने सोचा कि अच्छा देखते हैं क्या होता है। मुझे इस बारे में ज़्यादा पता नहीं था। लोग, मैं एक आपको बता दूं, मैं झारखंड सिटी से हूँ, पर मैं फ़िलहाल कोलकाता में रहती हूँ, बट मैं क्लास ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक मैंने झारखंड से किया, अपने होम टाउन से। तो वहाँ पे लोग आई मीन प्रेफर करते हैं, क्योंकि कोलकाता झारखंड से बहुत नज़दीक पड़ता है, तो लोग प्रेफर करते हैं कि यहाँ आके पढ़ें। सो सब कोई मूव आउट कर रहे थे from <coughs> Jharkhand to Kolkata to get their CPT classes, to join coaching centers for MBA preparation and many other. But मुझे उस टाइम कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना है। फिर मैंने ग्रेजुएशन के लिए यहाँ पे एडमिशन लिया कोलकाता में। फिर मैं यहाँ आ गई। उसके बाद ग्रेजुएशन का फ़र्स्ट ईयर ख़त्म हो गया, मैं भूल गई, मैं खो गई अपने कॉलेज लाइफ में, कॉलेज लाइफ एंजॉय करने लगी। मैं भूल गई कि मैंने कभी आ, कुछ ऐसा बोला भी था कि मुझे CS करना है। फिर एक टाइम आया जब मुझे रियलाइजेशन हुआ कि नहीं, सिर्फ ग्रेजुएशन करने से कुछ नहीं होगा, हमें इसके साथ कुछ और भी करना होगा। फिर एक दिन अचानक मेरी एक फ्रेंड ने बताया कि वो CS फाउंडेशन का प्रिपरेशन कर रही है, और वो उसने बताया नहीं, वो बुक लेके आती थी CS फाउंडेशन का। तो मैंने बोला कि ये तुम क्या पढ़ती रहती हो, तो फिर उसने उस टाइम मुझे बताया कि वो CS फाउंडेशन का तैयारी कर रही है। तो मैंने उससे पूछा कि आ, अच्छा CS company secretary, अच्छा तुम मुझे इसके बारे में बता सकती हो। तो उसने मुझे एक आइडिया दिया कि इस course के बारे में। उसके बाद मैं घर गई, मैंने सोचा कि चलो यार अभी बहुत लेट हो गया, अब कुछ करते हैं। फिर मैंने उसके बारे में सर्च किया, मैंने जाना कि ये course क्या होता है, इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं, इसमें प्रैक्टिकल सब्जेक्ट कितने होते हैं, क्योंकि गाइज ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से बहुत डरती हूँ, <laughs> मैं बहुत भागती हूँ प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से। तो मुझे बहुत डर लगता था कि मुझसे सीए तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसमें हम जानते हैं कि पूरे ही प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स होते हैं एंड मैं हमेशा से उसमें बहुत वीक रही हूँ। तो फिर हम आए तो फिर मैंने अपने सेकेंड ईयर में डिसाइड किया कि नहीं, मुझे company secretary course करना है। मैं course करने लगी, but at that time I was not very financially strong. I mean कि मैं CS फाउंडेशन के लिए आ, मुझे कोचिंग लेने के लिए मैं घर से पैसे नहीं लेना चाहती थी। तो मैंने आ, सोचा कि क्यों ना मैं खुद से प्रिपरेशन करूँ। और गाइस मैं इस पे सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाऊंगी कि अगर आप भी CS फाउंडेशन कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी ट्यूशन लेने की ज़रूरत नहीं है। Guys honestly speaking, don't drain your money in coaching centers. If मैं कर सकती हूँ ना, आप भी कर सकते हो। तो गाइज़ ये था मेरा डिसीजन कि मैंने company secretary course क्यों चुना। कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं कि आपने ये course क्यों चुना है।